Hello friends, welcome to NEET Trishul previous year question series brought to you by Stark Classes Latur. Stark PCMB म्हणजे Perfect PCMB. बेटा इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे previous year question for the chapter molecular basis of inheritance. Molecular basis of inheritance recently complete biology syllabus में सबसे ज्यादा वेटेज वाला चैप्टर है। अगर आप देखो तो लास्ट ट्रेंड ये रहा है लास्ट फ्यू इयर्स में कि मोर देन 8 क्वेश्चन आ रहे हैं, लाइक 8 क्वेश्चन 9 क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है कि ये ट्रेंड कंटिन्यू रहता है, ठीक है। So please pay attention to all these questions. देखो ये 2022 का क्वेश्चन है, हम लोग लेटेस्ट से प्रीवियस की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोलता है, लैक ओपेरॉन, ठीक है। सिंपल लेवल 1 क्वेश्चन है, लैक ओपेरॉन में जेड जीन क्या कोड करता है, ठीक है। सो ये वाला डायग्राम मालूम होना चाहिए जो एनसीईआरटी का डायग्राम है। इसमें देखो ये ट्रांसक्रिप्शन यूनिट जो है ये लैक एमआरएनए का है। इसमें जेड से क्या बनता है, जेड सिस्ट्रॉन से बनता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, वाई से क्या बनता है परमिएस, ए से क्या बनता है ट्रांस एसिटाइलेज। 2023 में पूछा कि ए से क्या बनता है ट्रांस एसिटाइलेज, और 22 में पूछा कि जेड से क्या बनता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज। तो आप देखो ये डायग्राम कितना इंपॉर्टेंट है, 2 साल लगातार क्वेश्चन आया, ए से क्या बनता है, जेड से क्या बनता है। हो सकता है अगले साल पूछे या इस साल अभी पूछे एक महीने में कि वाई से क्या बनता है, तो परमिएस, ठीक है। सो ये याद करना पड़ेगा कि जेड जीन से क्या बनता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज, वाई से क्या बनता है परमिएज, ए से क्या बनता है लेट्स से ट्रांस एसिटाइलेज, ठीक है। सो इस तरह से देखो आप लेवल 1 क्वेश्चन जो है लैक ओपेरॉन से हमेशा ही आते हैं, ठीक है। सो ये लैक ओपेरॉन अच्छे से मालूम होना चाहिए। Next let us see second question. Second question क्या बोला बेटा, there are two statement, statement based question है, बताना है कौन कौन सा करेक्ट है कौन कौन सा इनकरेक्ट। इसकी तो अब आदत हो गई ना अपने को। So statement 1, DNA polymerase catalyse polymerization only in one direction. देखो ये हम लोगों ने बायोमोलिक्यूल में भी पढ़ा था और ये हम लोगों ने एमबीआई में भी पढ़ा था कि जब फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनती है सो प्रीवियस न्यूक्लियोटाइड का 3 प्राइम ओएच लगता है और नेक्स्ट न्यूक्लियोटाइड का 5 प्राइम फॉस्फेट लगता है, विच मींस फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनते समय सिर्फ 3 प्राइम एंड ग्रो कर सकता है। इसका मतलब 5 से 3 की तरफ ग्रोथ होती है पॉली न्यूक्लियोटाइड चेन में, चाहे डीएनए चेन हो चाहे आरएनए चेन हो। सो क्या बोला है, DNA polymerase catalyse polymerization only in one direction, which is correct, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट 2, ये असर्शन रीजन नहीं है बेटा, ये इंडिपेंडेंट स्टेटमेंट है, ठीक है। Statement 2, during replication of DNA जब डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमराइजेशन होता है, during replication of DNA, one strand of DNA replication is continuous while the other strand is discontinuous. ये भी सही है ना, ठीक है, ये भी सही है ना। अगर आप एनसीईआरटी का डायग्राम देखो, मैं दिखा दूं तो ये डायग्राम बना एनसीईआरटी का, ठीक है। ये पेरेंट डीएनए है, सेमी कंजर्वेटिव स्कीम में ये सेपरेट हो जाते हैं और दोनों किसका काम करते हैं, टेम्पलेट का। मतलब ये भी क्या है, ये भी क्या है, टेम्पलेट, और ये भी क्या है, टेम्पलेट, ठीक है। और याद रखो ये दो, ये कौन सा एरिया है, डबल स्टैंडर्ड, ये कौन सा एरिया है, सिंगल स्टैंडर्ड। सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए क्या है, टेम्पलेट, ठीक है। ये पेरेंटल डुप्लेक्स है और ये सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए टेम्पलेट है। और ये जो सिंगल से डबल की तरफ, मतलब सिंगल से डबल की तरफ, ये जो डायरेक्शन होता है, ये किसका डायरेक्शन होता है, हेलिकेस का। किसका, हेलिकेस का। हेलिकेस इसको अनजिप कर रहा है ना, सिंगल से डबल की तरफ जा रहा है ना। सो, अगर टेम्पलेट का पोलैरिटी, मतलब ये टेम्पलेट का पोलैरिटी थ्री से फाइव होता है हेलिकेस के डायरेक्शन में, तो सिंथेसिस कैसा होता है, कंटिन्यूअस, क्योंकि हेलिकेस का और डीएनए पॉलीमरेज का डायरेक्शन सेम है। देखो दोनों ऐसे जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर टेम्पलेट का पोलैरिटी फाइव से थ्री होता है हेलिकेस के डायरेक्शन में, तो उस केस में सिंथेसिस डिसकंटिन्यूअस होता है, क्योंकि पॉलीमरेज इधर जा रहा है और हेलिकेज इधर जा रहा है, ठीक है। सो आप ऐसा याद रखो कि एक स्ट्रैंड पर सिंथेसिस कैसा होता है, कंटिन्यूअस, लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, कंटिन्यूअस सिंथेसिस बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि template with polarity three to five पे पॉलीमरेज और हेलिकेज का डायरेक्शन सेम होता है, और template with polarity five to three पे हेलिकेज का डायरेक्शन इधर और पॉलीमरेज का डायरेक्शन उसके एंटाई होता है, ठीक है। सो सेमी डिसकंटिन्यूअस, इस वाले को क्या बोलते हैं याद है, ओकाजाकी फ्रैगमेंट्स, ठीक है। सो ये वाला हो गया, ठीक है। सो दोनों स्टेटमेंट जो है वो वन कैन से ट्रू है। DNA polymerase catalyse polymerization one direction. Next, during replication on one strand DNA replication is continuous while on other strand it is discontinuous. So semi discontinuous and semi conservative, ठीक है। Both statements are correct, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखो फिर आ गया लैक ओपेरॉन, ठीक है। In lac operon I gene codes for, तो आई जीन तो रिप्रेसर प्रोटीन बनाता है ना, I gene codes for repressor protein. Lac operon Z code for beta galactosidase, Y code for permease, A codes for trans acetylase. तो मैंने तो यहाँ पे बहुत वैसा वैसा कर दिया। Anyways, A codes for repressor, so A will be four, A will be four, I see A four in these two options. B should be three and I see B three in only one option, so that is option C, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
Against codon 5 prime UAC 3 prime. याद रखो कोडॉन कहाँ होती है, कोडॉन कौन से आरएनए पे होती है, एमआरएनए पे। What will be sequence on tRNA, मतलब एंटी कोडॉन क्या होगी, ठीक है। अगर कोडॉन ये है तो इसकी एंटी कोडॉन क्या होगी, सिंपल, बहुत सिंपल है, मैं दिखाता आपको। ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, ध्यान से देखो। ये क्या है, कोडॉन। कोडॉन कहाँ प्रेजेंट है, एमआरएनए पे। और ये क्या है, एंटी कोडॉन। एंटी कोडॉन कहाँ प्रेजेंट है, टीआरएनए पे, ठीक है। एक बात और याद रखो कि कोडॉन कैसे होती है, 5 प्राइम 3 प्राइम, और एंटी कोडॉन कैसे होती है, 3 प्राइम 5 प्राइम। देखो ना, ये 3 प्राइम एंड है ना, ऐसे पीछे से आया ऐसा 3 प्राइम 5 प्राइम, ठीक है। सो एक इंपॉर्टेंट बात, codons on mRNA and anticodons on tRNA are complementary as well as anti-parallel. एक ऐसे जा रहा है, दूसरा ऐसे जा रहा है, ठीक है। So codons on mRNA and anticodons on tRNA complementary भी होना चाहिए और एंटी पैरेलल भी होना चाहिए। मतलब ये 5 प्राइम UAC 3 प्राइम, तो ये 3 प्राइम AUG 5 प्राइम, ये 5 प्राइम AGU 3 प्राइम, तो ये 3 प्राइम UCA 5 प्राइम। अच्छा एक बात और, कोडॉन से रिलेट किया है अमीनो एसिड को जेनेटिक कोड वाले टेबल में। डोंट कंफ्यूज, एंटी कोडॉन नहीं है, क्योंकि याद करो एंटी कोडॉन AUG कुछ और है, लेकिन कोडॉन AUG तो मेथियोनिन होता है ना। सो जेनेटिक कोड वाले टेबल में हम लोग कोडॉन को अमीनो एसिड से रिलेट करते हैं, एंटी कोडॉन को अमीनो एसिड से रिलेट नहीं करते, ठीक है। सो ये क्वेश्चन क्या है, against the codon 5 prime UAC 3 prime, ठीक है। सो कोडॉन क्या है, कोडॉन है 5 prime UAC 3 prime. Anti codon क्या होगी, 3 प्राइम यू का, अच्छा ये आरएनए आरएनए कॉम्प्लीमेंटरिटी है, तो यू का क्या होगा ए, ए का क्या होगा यू, और सी का क्या होगा जी, 5 प्राइम। ये क्या हो जाएगी 3 प्राइम AUG 5 प्राइम, ये क्या हो जाएगी anti codon. So 3 prime AUG 5 prime, ठीक है, very good. 3 prime AUG 5 prime तो कहीं नहीं है, ये सारे को 5 टू 3 में लिखा है, तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको उल्टा भी लिख सकते हैं ना, 5 prime G U A, G U A 3 prime, तो 5 प्राइम जी यू ए पहला ही ऑप्शन है, ठीक है। चलो ये हो गया, खुश हो तुम। नेक्स्ट, अब ये सिंपल क्वेश्चन है चारगाफ रूल वाला। अगर डीएनए में if A and C make 30% and 20%, अगर ए 30 तो टी भी 30, अगर सी 20 तो जी भी 20, ठीक है ना। So T should be 30 and G should be 20, इस पर कुछ लिखने का भी जरूरत नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट, ऐसे सवाल आ जाए ना तो तुम खुश हो जाया करो पेपर में। नेक्स्ट, उसके बाद क्या है, the process of translation of mRNA to proteins begins as soon as. Translation कब शुरू होता है, तो यहाँ पे हम लोग को बताना है ट्रांसक्रिप्ट ट्रांसलेशन इनिशिएशन के बारे में। कब शुरू होता है, जब स्मॉलर सब यूनिट लार्जर सब यूनिट असेंबली हो जाती है, मतलब इनिशिएटर टीआरएनए आके लग जाता है, ठीक है। तो लेट अस रीड कि क्या बोलता है, ठीक है। प्रोसेस इनिशिएट कब होता है, बिगिन कब होता है, अपने को इनिशिएशन के बारे में बताना है। तो एनसीईआरटी में क्या बोला, एनसीईआरटी में बोला कि smaller subunit associates with messenger RNA, तो स्मॉल सब यूनिट एनकाउंटर्स एमआरएनए, ये भी सही है, ठीक है। लार्जर सब यूनिट एनकाउंटर्स एमआरएनए, नहीं, पहले स्मॉलर सब यूनिट आती है। बोथ सब यूनिट टुगेदर बाइंड एमआरएनए, नहीं। The tRNA is activated and larger subunit ribosome in, नहीं, ये भी नहीं, ठीक है। So we'll go with smaller subunit binds to mRNA. देखो प्रोकैरियोट में मॉडल ये याद रखो कि ये है एमआरएनए और इसमें पहले क्या बाइंड, बाइंड करती है, smaller subunit, smaller subunit let us से थर्टी एस वाली बाइंड करती है। फिर क्या आता है, पहला वाला टीआरएनए, क्या बोलते हैं, इनिशिएटर टीआरएनए। नेक्स्ट क्या आती है, लार्जर सब यूनिट, फिर साइट बनती है, A site, P site, E site. इधर से, आ, ए साइट से मान लो आता है चार्ज टीआरएनए, यहाँ से अनचार्ज होकर निकलता जाता है, यहाँ पे पेप्टाइड बॉन्ड बनती जाती है। सो बेसिक मॉडल क्या है कि पहले स्मॉलर सब unit binds to, smaller sub unit पे क्या होगा, राइबोसोम बाइंड्स टू एमआरएनए, ठीक है। तो ऐसे भी बोल सकते हैं कि smaller subunit has complementary sequences to messenger RNA sequences, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं यार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म याद है, वही सैटेलाइट डीएनए वाला कंसेप्ट। डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म मतलब दो लोगों में जो डीएनए डिफर करता है उसको बोलते हैं डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। तो डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म या फिर सैटेलाइट डीएनए का काम जेनेटिक मैपिंग में भी है, क्योंकि सैटेलाइट डीएनए लोकस डिफाइन करता है, मतलब ये पोजीशन, ये पोजीशन, उससे जीन की पोजीशन मैप होती है क्रोमोसोम पे। नेक्स्ट, उसका काम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में भी है। कौन सा वाला DNA polymorphism, variable number of tandem repeat वाला, ठीक है। बोथ जेनेटिक मैपिंग, डीएनए, ये वाला सही है, ठीक है, दोनों में है ना। ट्रांसलेशन में पॉलीमॉर्फिज्म का नहीं, क्योंकि डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म तो नॉन कोडिंग डीएनए से होता है, नॉन कोडिंग डीएनए में पॉलीमॉर्फिज्म होता है ना, कोडिंग डीएनए में तो पॉलीमॉर्फिज्म उतना नहीं होता, मतलब ना के बराबर होता है, ठीक है। डिफर कौन सा डीएनए करता है दो लोगों का, जो प्रोटीन नहीं बनाता। जो प्रोटीन बनाता है कोडिंग डीएनए, वो जनरली सेम सेम रहता है, जैसे मेरा आपका सबका हीमोग्लोबिन का जो डीएनए है वो वेरी लाइकली सेम है, ठीक है। लेकिन जो बाकी का डीएनए है जो प्रोटीन नहीं बनाता उसमें पॉलीमॉर्फिज्म होता है। Now what, read the following statement and choose the set of correct statement. सच बताना है, ठीक है। Euchromatin is loosely packed, very good. Heterochromatin is transcriptionally active, no, heterochromatin is transcriptionally inactive. Histone octamer is wrapped by negatively charged DNA in nucleosome. Histone octamer positively charged होता है और डीएनए नेगेटिवली चार्ज होता है न्यूक्लियोसोम में, सच है। Next, histones are rich in lysine and arginine which are basic amino acid, सच है। Next, typical nucleosome contain 400 base pair of DNA, नहीं, एनसीईआरटी में बोला 200 base pair of DNA. So let's see which of the following are the set of correct options. A, C and D. Do I have A, C and D? Yes, I have A, C and D. So हो गया काम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट देखो सब रिसेंटली 2022 ही चल रहा है अभी, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांसपोजॉन्स, अच्छा ये बायोटेक 2 का क्वेश्चन है। ट्रांसपोजॉन्स ये एक्चुअली में एमबीआई में भी आता है, लेकिन बायोटेक 2 में ज्यादा अच्छे से आता है, ठीक है। ट्रांसपोजॉन हम लोग क्या बोलते हैं? जंपिंग जीन्स को, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे जीन्स जंप करते हैं उनको बोलते हैं जंपिंग जीन्स या transposon. Transposons use during which of the following? Transposons का किसमें काम है? देखो ट्रांसपोजॉन में क्या होता है, ये डीएनए और डीएनए डीएनए के फॉर्म में भी जंप मार सकता है, लेकिन डीएनए ऐसा कर सकता है कि डीएनए एक आरएनए बना ले। हम्म, डीएनए आरएनए बनाएगा तो क्या बोलेंगे? ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। ये क्या है? डीएनए, और ये क्या है? आरएनए। डीएनए आरएनए बनाया, क्या हुआ? ट्रांसक्रिप्शन। फिर ये आरएनए यहां आके वापस डीएनए बना ले, इसको क्या बोलेंगे? रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। लेकिन ये जो आरएनए है, जो ट्रांसपोजॉन वाला इंटरमीडिएट आरएनए है, बस ये डीएनए यहां से यहां गया लेकिन बीच में आरएनए इंटरमीडिएट था ना, तो ये जो आरएनए है वो इस वाले के एमआरएनए के साथ, एमआरएनए जानते हो आप, जो प्रोटीन बनाता है उसको क्या बोलते हैं? एमआरएनए, ठीक है। एमआरएनए के साथ कॉम्प्लीमेंट्री हो, मतलब ये जो रेट्रो ट्रांसपोजॉन वाला ये जो आरएनए इंटरमीडिएट है वो इस डीएनए के एमआरएनए के साथ कॉम्प्लीमेंट्री हो और बेस पेयर कर ले और इस वाले एमआरएनए को साइलेंस कर दे, तो इसको हम लोग बोलते हैं आरएनए इंटरफेरेंस। ये हम लोग बायोटेक 2 में पढ़ते हैं, लेकिन याद रखो कि ये जीन साइलेंसिंग का मैकेनिज्म है, मतलब एमआरएनए बना, ट्रांसक्रिप्शन हुआ, लेकिन ट्रांसलेशन नहीं होगा क्योंकि एमआरएनए डबल स्टैंडर्ड हो गया। एमआरएनए को डबल स्टैंडर्ड किसने किया? ट्रांसपोजॉन के आरएनए इंटरमीडिएट ने, ठीक है। So will go with gene sequencing नहीं, जीन साइलेंसिंग, ठीक है, जीन साइलेंसिंग, ठीक है। If geneticist uses blind approach, blind approach इसको क्या बोलते हैं? देखो जब पहले से पता रहता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्सप्रेस्ड सीक्वेंस टैग, जो सिर्फ आरएनए बनाता है, ठीक है। ओनली वो वाले डीएनए को सीक्वेंस करना जो आरएनए बनाता है उसको क्या बोलते हैं? ईएसटी। और पहले सारा डीएनए सीक्वेंस कर लो, कोडिंग होने दो, नॉन कोडिंग होने दो, बाद में उसके ऊपर उसका काम एनोटेट करो, उसको क्या बोलते हैं? Sequence annotation. सो एनसीईआरटी में एचजीपी में साफ साफ लिखा है ब्लाइंड अप्रोच, जिसमें पूरा जीनोम सीक्वेंस करते हैं और फंक्शन बाद में असाइन करते हैं। सो बाद में फंक्शन असाइन करने को क्या बोलते हैं? सीक्वेंस को एनोटेट करना। और शुरू से ही जो आरएनए बनाता है उसको सीक्वेंस करने को क्या बोलते हैं? Express sequence tag. Sequencing only that DNA which is transcribed into RNA is called express sequence tag. Short में क्या बोलते हैं? ईएसटीज। और ये क्या है? पहले सारा डीएनए सीक्वेंस कर लो, बाद में फंक्शन डिसाइड करो, बाद में उसके ऊपर लिखो कि इसका ये काम है, तो इसको क्या बोलते हैं? Sequence annotations, sequence annotations. Next देखो ये छोटा सा न्यूमेरिकल आ गया, आई होप ये न्यूमेरिकल वाला आपको याद ही हो गया बेसिकली, ठीक है। If the length of DNA is 1.1 metre, What will be approximate number of base pair? तो ऑब्वियसली 3.3 बिलियन के आसपास जाएगा, ठीक है। तो 3.3 बिलियन पहला ही ऑप्शन है, इसको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखो ये हम लोगों ने बहुत बार कर रखा है, ठीक है। ह्यूमन का हैप्लॉइड डीएनए सेट कितना होता है? 23 क्रोमोसोम का, ठीक है। इसमें कितनी लेंथ होती है? 1.1 मीटर, ठीक है। और इसमें कितने बेस पेयर होते हैं? 3.3 into ten power nine base pair. Human का डिप्लॉयड सेट कितना है? सब कुछ इसका डबल हो जाएगा, 46 मतलब 23 पेयर्स। नेक्स्ट अंडर सर्टेन एजम्पशंस क्या बोलते हो? 2.2 मीटर। नेक्स्ट और क्या बोलते हो? 6.6 into ten power nine base pairs, ठीक है। वैसे भी अगर आप निकालना चाहो न्यूमेरिकल तरीके से तो आप निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो? Number of base pairs is equal to length upon pitch into 10। ये लेंथ और पिच दोनों मीटर में होनी चाहिए। सो लेंथ कितनी हो जाएगी? 1.1। पिच कितनी होती है डीएनए की? 3.4 इंटू टेन पावर माइनस नाइन, और ये ऊपर क्या है? 10। कर लो आप, तब भी आंसर क्या आएगा? 3.3 इंटू टेन पावर नाइन इश के आसपास आएगा, ठीक है। चलो ये भी हो गया। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। इफ ई कोलाई स्ट्रेन, ये लैक ओपेरॉन का क्वेश्चन है, I gene gets mutated and its product can not bind to inducer. मतलब आई जीन का जो प्रोडक्ट होता है रिप्रेसर प्रोटीन, वो ऑपरेटर को जाके मास्क करता है ना, मतलब आरएनए पॉलीमरेज बाइंडिंग को रोकता है ना। लेकिन यहां बोल रहा है कि इंड्यूसर से बाइंड नहीं कर पा रहा है, मतलब ये जो लैक ओपेरॉन है, ठीक है, इसमें एक जीन कौन सा होता है? आई जीन। आई जीन से क्या बनता है? रिप्रेसर। और रिप्रेसर जाके किसको बाइंड करता है? ऑपरेटर ऑफ जेड वाई ए को बाइंड करता है ना, ऐसा जाके बाइंड करता है ना। सो क्वेश्चन में ये नहीं बोल रहा है कि रिप्रेसर ऑपरेटर को बाइंड नहीं कर पाएगा, ऐसा नहीं बोल रहा। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि जो इंड्यूसर होता है वो रिप्रेसर को इनएक्टिवेट नहीं कर पाएगा, मतलब ये बाइंडिंग इफेक्ट हो रही है, ये बाइंडिंग सही है, ये बाइंडिंग इफेक्ट हो रही है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है? ई कोलाई में आई जीन में म्यूटेशन हुआ जिससे रिप्रेसर प्रोटीन इंड्यूसर से बाइंड नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो अगर लैक्टोज दे दे मीडियम में तो क्या होगा? सो, ऐसे केस में जब इंड्यूसर बाइंड नहीं कर पा रहा है, मतलब लैक्टोज रिप्रेसर से बाइंड ही नहीं कर पा रहा है, तो लैक्टोज के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये हमेशा रिप्रेसर प्रोटीन जा करके ऑपरेटर से बाइंड करके इसके ट्रांसक्रिप्शन को रेगुलेट करेगा, मतलब इनहिबिट करेगा। Repressor will inhibit transcription of Z Y A polycistronic lac mRNA. So only Z gene नहीं, Z Y A genes will be transcribe नहीं, Z Y A genes will not be transcribed, ठीक है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो रिप्रेसर है ये ऑपरेटर से जाके बाइंड कर लेगा, इंड्यूसर इससे बाइंड ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है। ये लॉजिक लगाना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे आते हैं बेटा।
10 E. coli cells are incubated containing N14 nucleotide after 60 minute. देखो जनरेशन टाइम ई कोलाई में कितना होता है? 20 मिनट। तो 60 मिनट में जनरेशन कौन सी हो जाएगी? Generation 3। How many E. coli cells will have totally free DNA from DNA which is totally free from N15? तो totally free from N15 मतलब कौन सा DNA? 14 by 14। और लाइट डीएनए का हम लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा कि नंबर ऑफ लाइट डीएनए कितना होता है, कितना होता है? 2 power generation minus 2। So 2 power generation मतलब कितना? 2 power 3 minus 2। 2 power 3 minus 2 obviously is 6। कितना होता है? 6। 2 पावर 3 इज 8 माइनस 2 6। लेकिन याद रखो ये एक सेल के लिए है। कितने सेल के लिए? एक सेल के लिए। मतलब एक सेल से शुरू करें तो ऐसा होगा, मतलब एक डीएनए से शुरू करें तो लाइट डीएनए जो है वो थर्ड जनरेशन में 6 आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे शुरुआत में कितने सेल माना है? 10 सेल्स। देखो ना, 10 इकोलाई सेल। सो एक में 60 आ रहा है, सो, एक में 6 आ रहा है, तो 10 में कितना आएगा? 60। उतना भी मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है यार। नेक्स्ट, उसके बाद क्या है? Which of the following statements about histones is wrong? गलत बताना है हिस्टोन के बारे में। Histones are organised to form a unit of 8 molecule, सही है, ऑक्टामर बोलते हैं ना, कोर बोलते हैं ना। The pH of histone is slightly acidic, the pH of histones is slightly acidic, ठीक है। Now this is an improper statement, इसको रख देते हैं। यहाँ पे कहने का मतलब है nature of histone should be basic, इसको जरा रोक के रखते हैं। नेक्स्ट आते हैं, histones are rich in amino acid lysine arginine is correct. Histones carry positive charge in the side chain, ये भी करेक्ट क्योंकि basic amino acid है पॉजिटिवली चार्ज साइड चेन। ये वाला थोड़ा सा रॉन्ग है। देखो और अच्छे से इसको क्या बोलना चाहिए था, हिस्टोन्स आर एसिडिक प्रोटीन, तब वो और ज्यादा रॉन्ग हो जाता कि हिस्टोन्स आर बेसिक प्रोटीन्स, ठीक है। कोई बात नहीं, यहाँ क्या लिखा है, pH of histone is slightly acidic, इसका मतलब क्या निकल के आ रहा है कि हिस्टोन्स आर एसिडिक प्रोटीन, ठीक है। So but histones are not acidic protein, histones are basic protein. Question में क्या पूछा, which of the following is wrong, so this is wrong, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, अगले सवाल पे आएँगे, ठीक है। Which is the only enzyme that has capability to catalyze initiation, elongation, termination in the process of transcription in prokaryote? मतलब कौन सा एंजाइम है जो शुरुआत भी कर सकता है, elongation भी कर सकता है और टर्मिनेशन भी कर सकता है अपने दम पे, ठीक है। सो क्या बोला है, which is the only enzyme that has capability, कर सकता है, to catalyze, capability to do what, to catalyze initiation, elongation and termination in the process of transcription in prokaryote. कौन सा एंजाइम है जो एक ही एंजाइम है, उसको ना हेलिकेस चाहिए ना लाइगेस चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। तो वो एंजाइम कौन सा है? RNA polymerase. अरे ट्रांसक्रिप्शन का एंजाइम कौन सा है यार? डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। ये तो रेप्लिकेशन का एंजाइम है ना, अरे तो डीएनए डाइजेस्टिंग एंजाइम है ना, ठीक है। सो ये वाला जाएगा ना, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। ये सिग्मा फैक्टर की हेल्प से स्टार्ट भी करता है, बिना किसी की हेल्प के एलोंगेट भी करता है, और रो फैक्टर की हेल्प से, टर्मिनेशन फैक्टर की हेल्प से टर्मिनेशन भी करता है ट्रांसक्रिप्शन का, ठीक है। Next we will see next question, which of the following RNAs is not required for synthesis of protein? So protein बनाने में एमआरएनए चाहिए क्योंकि इसके पास क्या होती है, कोडॉन्स। आरएनए चाहिए क्योंकि ये क्या है, कैटलिस्ट, ठीक है। और टीआरएनए चाहिए क्योंकि इसके पास क्या होती है, एंटी कोडॉन्स, ये है एडाप्टर मॉलिक्यूल। मगर एसआईआरएनए जो है तो साइलेंसिंग आरएनए है, ये तो प्रोटीन बनाने को रोकता है, ट्रांसलेशन को इनहिबिट करता है आरएनए इंटरफेरेंस में। सो ये वाला प्रोटीन बनाने के लिए नहीं चाहिए, ये वाला जीन रेगुलेशन का आरएनए है। और ये सारे आरएनए जो है, mRNA, rRNA, tRNA, these are translational machinery. इनको हम लोग प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी बोल सकते हैं या फिर ट्रांसलेशनल मशीनरी ऑफ एंजाइम्स बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलेंगे। इफ एडेनिन मेक्स 30 तो थाइमिन भी कितना होगा, 30, और बाकी गुआनिन साइटोसिन आप निकाल लो, थाइमिन 30 एंड गुआनिन साइटोसिन 20 20, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद complete the flow chart on central dogma. DNA से क्या बनता है, आरएनए, मतलब रेप्लिकेशन, उसके बाद ट्रांसक्रिप्शन, मतलब डीएनए से डीएनए रेप्लिकेशन, डीएनए से आरएनए ट्रांसक्रिप्शन और आरएनए से प्रोटीन ट्रांसलेशन। तो क्या बोला है, पहले ए क्या होगा, रेप्लिकेशन, देन बी क्या होगा, ट्रांसक्रिप्शन, देन क्या होगा, translation. So replication, transcription, translation, protein. Will go with option number C. पहले होगा रेप्लिकेशन, फिर होगा ट्रांसक्रिप्शन, फिर होगा ट्रांसलेशन, एंड देन ट्रांसलेशन का प्रोडक्ट क्या है, protein. All of us will agree to this, इतना सिंपल क्वेश्चन है। Next, E coli cells have 4.6 million base pairs, ठीक है। अठारह मिनट है, मेरी बात याद रखना, ये एनसीईआरटी की लाइन है बेटा, ठीक है। मेरी बात आप एक बात याद रखना, इस क्वेश्चन को हल्के में मत लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं देख रहा था बहुत जगह पे इसका गलत आंसर दिया हुआ है। गलत आंसर इसलिए दिया हुआ है क्योंकि कैलकुलेशन करने पे आएगा 4000, लेकिन लोग ये भूल जाते हैं कि ई कोलाई का डीएनए सर्कुलर है, मतलब इसमें एक होता है ओराई और एक होता है टर्माइनस। एक बार मैं क्वेश्चन बता देता, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, E coli has 4.6 million base pairs, मतलब यहां से लेके यहां तक कितना डीएनए है, 4.6 मिलियन, 4.6 मीटर नहीं यार, 4.6 मिलियन, ठीक है, 4.6 मिलियन, 4.6 इंटू टेन पावर सिक्स बेस पेयर, ठीक है। अभी क्या बोला, कितना मिनट लगता है, 18 minute. So let us say time t is equal to 18 minute. 18 minute को आप सेकंड में भी लिख सकते हो, you can write down time t is equal to 18 into 60 seconds लिख सकते हैं ना। नाउ क्या, अब अगर आप देखो सो डिस्टेंस है, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये डिस्टेंस है ना, और ये टाइम है, तो स्पीड आप निकाल सकते हो। सो बेसिकली स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस क्या है, 4.6 इंटू टेन पावर सिक्स, और टाइम कितना है, 18 into sixty. तो ये क्या हो गया, बेस पेयर, और ये क्या हो गया, सेकेंड। अगर आप इस लॉजिक से करोगे तो आंसर कितना आएगा, 4000 बेस पेयर पर सेकेंड। ऑब्वियसली 4500 के आसपास आएगा, लेकिन 4000 बेस पेयर। लेकिन ये आंसर सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? क्योंकि ई कोलाई में डीएनए रेप्लिकेशन बाई डायरेक्शनल होता है, मतलब यहां से यहां तक होता है और फिर यहां से यहां तक होता है, और फिर ये दोनों अलग हो जाते हैं, ठीक है। सर्कुलर डीएनए है ना, सो आप ऐसे इमेजिन करो कि यहां से शुरू हो रहा है, दोनों तरफ चलेगा, तो एक पॉलीमरेज तो सिर्फ यहां से यहां आया ना, मतलब एक पॉलीमरेज तो 18 मिनट में ये वाला यहां से यहां आया और 18 मिनट में ये वाला यहां से आया, मतलब दोनों की एवरेज वेलोसिटी, मतलब एवरेज स्पीड दोनों की मिला के कितनी है, 4000 दोनों की हो गई ना, ठीक है। लेकिन एक की कितनी होगी, 2000। तो अगर आप एनसीईआरटी देखो तो उधर क्या बोला है कि स्पीड ऑफ पॉलीमराइजेशन कितनी होती है, 2000। क्यों? क्योंकि रेप्लिकेशन कैसा होता है, बाई डायरेक्शनल। एक पॉलीमरेज पूरा 18 मिनट में करता ही नहीं है, एक पॉलीमरेज आधा 18 मिनट में करता है, दूसरा वाला आधा डीएनए 18 मिनट में करता है, which means this should be actually 2.3। अगर ये 2.3 होगा तो यहाँ पे 2000 के आसपास आंसर आएगा। सो, याद रखो ई कोलाई में 18 मिनट रेप्लिकेशन टाइम है, 4.6 मिलियन बेस पेयर्स है, लेकिन इसको करने में 2000 बेस पेयर पर सेकेंड प्रोसेसिविटी है, the average rate of polymerization. याद रखो एक पॉलीमरेज की बात होती है, प्रोसेसिविटी मींस एक पॉलीमरेज की बात होती है, the average rate of polymerization. ये एनसीईआरटी की लाइन है, 2000 बेस पेयर पर सेकेंड, ये प्रोसेसिविटी है, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में डीएनए में nitrogenous base is linked to OH, ठीक है। कौन से कार्बन के OH पे लगता है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन में nitrogenous base is linked to which OH of sugar, ठीक है। सो ध्यान से देखो ये क्या है, मैं यहाँ पे डीएनए की शुगर बना दे रहा हूँ, ये 2 प्राइम डीऑक्सीराइबोज है, ठीक है। ये फर्स्ट कार्बन, ये सेकेंड कार्बन, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन, ये फिफ्थ कार्बन, ठीक है। यहाँ पे और यहाँ पे OH रहता है, ठीक है। नाउ फर्स्ट कार्बन पे क्या लगता है, नाइट्रोजनस बेस, कौन से लिंकेज से, एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। ये फिफ्थ वाले कार्बन पे क्या लगता है, फॉस्फेट, कौन सी लिंकेज से, फॉस्फो एस्टर लिंकेज, ठीक है। और थर्ड कार्बन पे नेक्स्ट वाला फॉस्फेट आके लगता है, कौन से लिंकेज से, फॉस्फो डाई एस्टर लिंकेज से लगता है, ठीक है। सो क्वेश्चन क्या बोलता है, क्वेश्चन बोलता है कि बेस कहाँ लगता है, तो बेस तो ऑब्वियसली सी वन पे लगाना, एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज से सी वन पे लगाना, तो this is not a difficult question at all. Next, term nuclein was coined by Miescher, Friedrich Miescher ने बोला न्यूक्लिन, ठीक है। और याद रखो क्रोमेटिन किसने बोला, वॉल्थर फ्लेमिंग, ठीक है।
Next, which of the following statement is correct? Adenine base pairs with thymine through one hydrogen bond, नहीं, two hydrogen bond. Adenine pairs with thymine through three hydrogen bond, नहीं, two hydrogen bond. Adenine does not pair with thymine, नहीं भाई। Adenine pairs with thymine through two hydrogen bond. Okay, अब जाके चौथी बार में देर आए दुरुस्त आए, सही बोला इसने, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद कौन सा आ जाता है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Distance between two consecutive base pairs is 0.34, इसको तो हम लोग बोलते हैं वर्टिकल राइज, ठीक है। And the total number of base pairs of DNA double helix in typical mammalian cell is 6.6, then the length of DNA is approximately. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कैसे करेंगे देखो, एक बेस पेयर की दूरी कितनी है 0.34, लेकिन याद रखो ये नैनोमीटर है, 0.34 लेकिन नैनोमीटर है, तो मीटर में क्या हो जाएगा 0.34, 0.34 into ten power minus nine metre में, 0.34 नैनोमीटर है ना यार, ठीक है। और कितने ऐसे बेस पेयर हैं 6.6 बिलियन, 6.6 बिलियन। सो बस मल्टीप्लाई कर दो, ये एक बेस पेयर की दूरी है और ये नंबर ऑफ बेस पेयर है, तो निकल आएगा ना टोटल बेस पेयर कितने हैं, ठीक है। सो अगर आप करो तो ये और ये तो चला गया, 0.34 इंटू सिक्स कितना होगा, 2.2 के आसपास आएगा। सो कितना आता है, 2.2 के आसपास आता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> ये अच्छा क्वेश्चन है। What will be sequence of mRNA produced by the following stretch of DNA? तो ये डीएनए है और इसका डीएनए का टेम्पलेट स्ट्रैंड दिया हुआ है और ये वाला डीएनए का कोडिंग स्ट्रैंड दिया हुआ है। सो आरएनए बनाने का या बताने का सिंपल तरीका क्या है, देखो <clears throat> ये क्या है, कौन सा स्ट्रैंड है, टेम्पलेट, ठीक है, टेम्पलेट स्ट्रैंड। आरएनए जो बनता है इसके एंटाई पैरेलल और कॉम्प्लीमेंट्री बनता है, ठीक है। सो सिंपल लैंग्वेज में अगर यहाँ पे मैं करके दिखाऊं, सो टेम्पलेट के एंटाई पैरेलल और कॉम्प्लीमेंट्री रहता है, ठीक है, वन सेकेंड, टेम्पलेट के एंटाई पैरेलल और कॉम्प्लीमेंट्री रहता है और कोडिंग के पैरेलल और सेम सेम रहता है। बस फर्क ये होता है कि कोडिंग में अगर यहाँ पे कोडिंग में टी है तो यहाँ आरएनए में यू रहना चाहिए, ठीक है। सो कोडिंग से लिखना और आसान है, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, देखो कोडिंग के पैरेलल कोडिंग 5 तो आरएनए भी 5, बस ये टी है तो यू हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा U A C G U A C G U A C G, ठीक है, ऐसे करके, और लास्ट में 3 प्राइम। सो लेट अस से ऐसा कोई है क्या यू ए सी जी वाला, ठीक है, है ना, ये दो है ना, लेकिन 5 टू 3 में U A C G U A C G U A C G U A C है ना, ये वाला, let's go with this option, ठीक है। सो कैसे किया मैंने, जो आरएनए बनता है वो कोडिंग स्ट्रैंड के पैरेलल भी होता है, मतलब कोडिंग 5 टू 3 में तो आरएनए भी 5 टू 3 में पैरेलल भी होता है और सेम सेम भी होता है, बस फर्क क्या होता है, कोडिंग स्ट्रैंड में टी तो आरएनए में you, as simple as that, ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे।
Which of the following nucleic acids is present in an organism having 70S ribosome only? अगर 70S ribosome है तो ये सेल चैप्टर से आप लिंक कर सकते हो कि वो प्रोकैरियोट है, और अगर प्रोकैरियोट है तो उसके पास डबल स्टैंडर्ड डीएनए होगा, सर्कुलर होगा और नेकेड होगा। सो ये सेल चैप्टर का क्वेश्चन है बेटा बेसिकली कि डबल स्टैंडर्ड डीएनए होगा, सर्कुलर डीएनए होगा मतलब एंड्स टेलोमियर्स नहीं होंगे, और नेकेड डीएनए होगा मतलब मेम्ब्रेन नहीं होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ठीक है। Purines found both in DNA RNA, purines तो दोनों में होते हैं, फर्क तो पिरिमिडीन्स का होता है ना, थाइमिन और यूरेसिल जो है वो डीएनए आरएनए के पिरिमिडीन्स है ना। एनीवेज प्यूरिन तो दोनों में एडेनिन और गुआनिन ही होते हैं, सो ऑप्शन 1, ठीक है। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। Experimental proof for semi conservative replication of DNA was first shown in, तो पहली बार किसमें शो हुआ था? मेसेल्सन स्टाल ने किसमें शो किया था? ई कोलाई में, बैक्टीरिया ने। लेकिन उसके बाद यूकैरियोट्स में किसने शो किया था? टेलर ने, किसमें? प्लांट में, विशिया फेबा, ठीक है। So experimental proof for semi conservative replication of DNA was first shown in, सबसे पहले मेसेल्सन स्टाल, उसके बाद टेलर। सो मेसेल्सन स्टाल ने किस पे किया था? ई कोलाई में, और ई कोलाई क्या है? ऑब्वियसली बैक्टीरिया है। एक दो क्वेश्चन और बचे, देखो क्या है। Association of histone with nucleosome indicates, अगर हिस्टोन जो है वो न्यूक्लियोसोम, क्या लिखा है, एसोसिएशन ऑफ एच वन, तो याद रखो जब एच वन जुड़ जाता है, सो जो बीड ऑन अ स्ट्रिंग है, बीड ऑन अ स्ट्रिंग, ठीक है, इसमें जब एच वन जुड़ जाता है, लिंकर हिस्टोन जुड़ जाता है, तो ये क्या बना लेता है? हम लोगों ने क्लास में अच्छे से पढ़ा, क्या बना लेता है? Chromatin fibre. ये कौन सा फाइबर होता है? 11 नैनोमीटर। और ये कौन सा फाइबर होता है? 30 नैनोमीटर, ठीक है। ये क्या शो करता है? क्रोमेटिन फाइबर का बनना, कि डीएनए अब क्रोमेटिन फाइबर में कंडेंस्ड हो रहा है, DNA is condensed into chromatin fibre. मतलब बीट्स ऑन अ स्ट्रिंग में कोर हिस्टोन तो रहते हैं लेकिन एच वन नहीं रहता है। एच वन जब जुड़ जाता है तो क्रोमेटिन फाइबर बन जाता है। एनसीईआरटी में लाइन है, फर्दर कॉइलिंग ऑफ न्यूक्लियोसोम या bead on string results in formation of chromatin fibre, ठीक है। तो ये मैंने आपको अच्छे से ऑलरेडी बता दिया था। नेक्स्ट, तो इस तरह से आप देख रहे हो कि एमबीआई के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो मोस्टली एनसीईआरटी बेस्ड आ रहे हैं, तो डरने का कुछ नहीं है। क्लास में अच्छे से तुमने किया पढ़ाई, अभी भी आप रिवीजन अच्छे से कर रहे हो, सो फुल फोर्स के साथ इस चैप्टर को करो, क्योंकि याद रखो ये चैप्टर से आपको 8 क्वेश्चन तो गारंटी है आना, अच्छा होगा और ज्यादा आ जाए। Anyways, thank you so much for watching, I will see you in the next lecture.